हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये क्लास वन का हिंदी बुक है, चैप्टर एट है और इस चैप्टर का नाम है सफाई। तो सफाई हर किसी के लिए ज़रूरी है रोगों से बचने के लिए, और सफाई हमें स्मार्ट दिखने के लिए भी आवश्यक है। तो आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़ कर देखते हैं। हमारा शरीर एक मशीन है, यंत्र है, साफ सुथरा रहने पर यह ठीक से चलेगा। मतलब है कि अगर हम साफ़ सुथरा अपने शरीर को रखते हैं तो यह ठीक से काम करेगा, बीमार नहीं होगा, बहुत दिनों तक चलेगा। मतलब हम लंबे समय तक जी सकते हैं, हम सौ वर्षों तक जी सकेंगे। तो सौ वर्षों तक आज के व्यक्ति शायद ही इतने लंबे जी पाएँ, लेकिन सत्तर या अस्सी वर्ष तक जी सकते हैं। हमारे पुरखे सौ वर्षों से भी अधिक जीते थे। तो पुराने ज़माने के लोग सौ वर्षों से अधिक जीते थे। शरीर को साफ रखना बहुत ज़रूरी है। शरीर और कपड़े, घर और बर्तन, खाट और चादर सब साफ रखें। तो शरीर तो साफ रखना ही है, और शरीर से जुड़े हुए मतलब घर में जितने भी वस्तुएं हैं उन सभी को साफ रखना है, कोई रोग नहीं होगा। अगर हम इस तरह से सफाई पे ध्यान देते हैं तो हम रोग से बचे रहेंगे, हम निरोग रहेंगे, हम रुचि से खाएंगे, मन लगाकर पढ़ेंगे, खूब खेलेंगे। तो रुचि से खाएंगे इसका मतलब है कि हमें खाने की इच्छा होगा, हमें भूख भी अच्छा लगेगा, और जब हम ठीक से खाएंगे तो पढ़ाई भी ठीक से करेंगे, मन लगाकर पढ़ सकेंगे, खूब खेलेंगे, खेलने में भी हमें कोई परेशानी नहीं होगा। रात में गाढ़ी नींद सोएंगे, मतलब अच्छी नींद से सो पाएंगे। साफ़ सुथरा देखकर सभी हमें प्यार करेंगे। सभी लोग साफ़ सुथरा व्यक्ति से मिलना पसंद करते हैं, उससे बातें करना पसंद करते हैं। जो गंदे रहते हैं उसके आसपास भी लोग नहीं जाते या अपने आसपास उसको रहने नहीं देते। इसके लिए हमें कुछ नियमों का पालन अवश्य करना चाहिए। तो साफ़ सुथरा रहने के लिए इसका भी कुछ नियम है, इसका पालन हमें करना चाहिए। तो क्या नियम है? जैसे कि यहाँ पे बतला रहा है, सूरज के उगने से पहले उठ जाना चाहिए। बहुत सारे बच्चे धूप हो जाता है और धूप ऊंचा हो जाता है, सूरज ऊपर चला जाता है, उसके बाद उठते हैं। उठकर शौच जाना चाहिए, हाथ को मिट्टी या साबुन से धोना चाहिए। तो जो सुबह में उठता है उसका पेट अच्छा साफ होता है और सुबह में उठना ही चाहिए, सबको उठना चाहिए। और उठने के बाद हमें बाथरूम जाना चाहिए, हाथ को मिट्टी या साबुन से धोना चाहिए। पहले लोग मिट्टी का उपयोग करते थे और उस समय पुराने ज़माने में बाथरूम्स नहीं हुआ करते थे, इसीलिए लोग मिट्टी का उपयोग करते थे, क्योंकि साबुन कहाँ लेके जाएंगे। लेकिन अब बाथरूम घरों में होते हैं, इसलिए आप साबुन का उपयोग कर सकते हैं। खाने से पहले व खाने के बाद हाथों को अच्छे से साफ़ करना चाहिए। कई बार ये बतलाया जाता है कि खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद तो हाथ धोना ही है। खाना खाने से पहले विशेष करके साबुन से हाथ साफ करें।
ये ज़रूरी है। पानी से कुला कर मुंह साफ करना चाहिए जब हम कुछ खाते हैं, क्योंकि हम ब्रश करते हैं सिर्फ सुबह में और रात में फिर करते हैं, तो इसके दरमियान बीच में जब भी हम कुछ खाते हैं तो हमें ठीक से कुला करके मुंह साफ कर लेना चाहिए। पानी के छींटों से आंखों को साफ करना चाहिए। जब तब आंखों में गुलाब जल या आंवले का पानी डालकर साफ करना चाहिए। सुबह में जब हम लोग उठते हैं तो आंखों में हमें ठंडे पानी से छींटा मारना चाहिए, उससे क्या होता है, हमारी आंखें साफ हो जाती है। और समय समय पे गुलाब जल या आंवले की पानी से हमें आंखों को साफ़ करना चाहिए। दांतों को साफ़ करने के लिए सुबह शाम दातुन या मंजन करना जरूरी है। नीम या बबूल का दतुन हो, साथ में मंजन हो, दांत और जीभ की सफाई से मुंह की गंदगी दूर हो जाती है। अपने दांत को साफ़ करने के लिए हमें दातुन का उपयोग करना चाहिए, जो सबसे उपयुक्त दातुन है नीम का और बबूल का। इसके अलावे लोग इसके अलावे और भी दूसरा दातुन उपयोग करते हैं। अगर ना मिले ये सब तो दूसरा दातुन भी उपयोग कर सकते हैं। मंजन उपयोग करना चाहिए, जो बाज़ार में अच्छा मंजन मिले उसको उपयोग करना चाहिए। दांत और जीभ की सफाई, जीभ क्लीनर होता है उससे साफ़ कर लेना चाहिए। इस तरह से मुंह की पूरी सफाई हो तो इस, इससे क्या होता है कि मुंह से बदबू नहीं आता है, दांत सबल बने रहते हैं, सुंदर लगते हैं। जिनके दांत साफ सुथरा रहता है उनके दांत मजबूत भी रहता है और देखने में सुंदर लगता है। सुबह में नहाना बहुत ज़रूरी है। हर अंग को मल मल कर स्नान करना चाहिए। सिर के केशों की सफाई के लिए दही, बेसन, रीठा, आंवला और साबुन का उपयोग हो। स्नान के पहले नखों को काट लेना चाहिए। तो नाखूनों को काटने के बारे में बतलाया गया है कि सप्ताह में एक दिन नाखून काटना है और स्नान जो होता है सुबह में ही होना चाहिए, वो ज़्यादा अच्छा होता है। और शरीर को रगड़ रगड़ कर नहाना चाहिए। अपने बालों को साफ़ करने के लिए लोग ये सारी चीज़ें उपयोग करते थे, आज भी करते हैं, लेकिन आसानी से ये चीज़ें आजकल हमें नहीं मिल पाता है। लोग अक्सर शैम्पू का या साबुन का उपयोग करते हैं अपने बालों को साफ़ करने के लिए। और आगे दिया हुआ है, स्नान के बाद गमछी या तौलिए से शरीर को पोंछना चाहिए। इसके बाद व्यायाम अवश्य आवश्यक है। तो स्नान करने के बाद शरीर को तौलिए से पोंछते हैं तो क्या होता है, हमारे शरीर में बहुत सारे छिद्र होता है वो खुल जाता है और पसीना जो है हमें आसानी से, जब आवश्यकता होता है, गर्मी लगती है तो पसीना आसानी से शरीर से बाहर निकल पाता है। इसके बाद हमें कुछ हल्का फुल्का व्यायाम भी करना चाहिए और जो बड़े बच्चे होते हैं उन्हें भारी व्यायाम भी करने से कोई दिक्कत नहीं है। तभी पौष्टिक, ताज़ा और हल्का भोजन लेना चाहिए। सुबह में हमें ज़्यादा भरपेट भोजन नहीं लेना चाहिए, हल्का भोजन लेना चाहिए। स्वस्थ साफ रहना पहला धर्म है। साफ सुथरा रहना हमारे लिए एक धर्म के बराबर है और ये पहला धर्म है कि हम साफ सुथरा रहें। यहाँ पे ये पिक्चर दिखाया गया है साफ सुथरा रहने का। सुबह में हमें उठना है, उसके बाद फ्रेश हो जाना है, नहा धोकर फिर नाश्ता करना है और पढ़ाई करना है और साथ में व्यायाम भी करना है बीच बीच में, या फिर खेल कूद करते हैं बच्चे तो वो भी एक व्यायाम ही है। तो यहाँ पे ये चैप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं क्या क्वेश्चंस है।
ये है इस चैप्टर का क्वेश्चन, शब्दार्थ पहले दिया हुआ है, इसको एक दो बार जरूर पढ़कर याद कर लें। और क्वेश्चन नंबर वन में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें, यहाँ पांच प्रश्न दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर टू जिसमें क्रम से सजाओ, तो सबसे पहले क्या करना चाहिए हमें, यहाँ पे देख रहे हैं सूर्योदय से पहले उठना एक नंबर में हो जाएगा, उठकर शौच जाना दो नंबर में हो जाएगा। इस तरह से इसका एक क्रम संख्या में सीरियल नंबर में सजाना है। आप सुबह उठकर क्या क्या करते हैं लिखें, तो बच्चे इसे स्वयं कर सकते हैं, उसको स्वयं करना है इसको। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दे देता हूँ। यह है चैप्टर एट का क्वेश्चन आंसर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। मानव शरीर क्या है? मानव शरीर एक मशीन है। सूर्योदय के पहले क्या करना चाहिए? सूर्योदय के पहले उठना चाहिए। साफ रहने से क्या-क्या लाभ होगा? साफ रहने से हम निरोग रहेंगे, ठीक से खाएंगे, खेलेंगे और पढ़ेंगे, सभी हमें प्यार करेंगे। दांतों की सफाई कैसे हो? दांतों की सफाई दातुन और मंजन से करना चाहिए। हमें किस प्रकार का भोजन करना चाहिए? हमें पौष्टिक, ताज़ा और हल्का भोजन करना चाहिए। इसका लास्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर टू, इसको क्रम में सजाने के लिए कहा गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या होगा, सूर्योदय से पहले उठना चाहिए, वन नंबर लगा हुआ है। उसके बाद दूसरा नंबर में उठकर शौच जाना चाहिए, टू नंबर दांत साफ करना चाहिए, थ्री नंबर स्नान करना चाहिए, फोर नंबर भोजन करना चाहिए, फाइव नंबर, और लास्ट में दिया हुआ है हाथ साफ करना और कुल्ला करना चाहिए सिक्स नंबर में। इस तरह से आप इसको सीरियल नंबर से सजा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, आप सुबह उठकर क्या क्या करते हैं? तो क्या क्या करते हैं ये आप जानते होंगे, तो उस अनुसार से आप इसको स्वयं लिख सकते हैं। यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। अगर हमारा वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को हम लोग पढ़ने के लिए अगली वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग अगली वीडियो में चलते हैं।